आज बाप दादा अम्रत फेले जक्कर लगा नहीं गए क्या देख नहीं गए कि बाप दादा ने स्वमानों की बहुत बड़ी माला दिये अगर एक-एक स्वमान में इस्थित होके उस इस्थिती में बैटो चलो तो स्वमान के दी जाओ और माला को बाते जाओ तो बहुत मसाएंगा स्वमान की लिस्ट रखी है लेकर एक-एक स्वमान कितना बड़ है और किसने दिया है वाल्ट अनमेटी अथारटी ने एक-एक बच्चे को अनेक स्वमानों की लिस्ट दीए उसको यूज करो क्योंके और कोई अधारटी नहीं जो इस स्वमान को आपके कम कर सके और किसी को भी इतने स्वमानों की माला नहीं मिली है तो बाप दादा ने देगा सत्ययोग में तो राजबाग मिलेंगा लेकिन ये स्वमानों की माला संगम यूग की देए बाप दादा जब भी बच्चों को देखते हैं तो हर एक बच्चों के स्वमान के इस्तती से देखते हैं वाप जावा तो स्वमान के अथारटी में रहो मैं गोड कभी कौंसा स्वमान सामने रखो कभी कौंसा स्वमान सामने रखो और जी करो तो आज अम्रत वेले जो विश्येश स्वमान पुदी में रखा उस स्वमान कजान है ना इसको यूज किया क्योंको कजाना पढ़ने का साधन है जितना कजाने को कारिय में लगाएंगे उतना कजाना पढ़ते हैं तो आज वाप दाद देख रहे थे कौन कौन बच्चा है किसके पास स्वमान किस स्वर्थी की माना पढ़ी थी किसके पास छूटी जाँ स्वमान होगा वाँ देपान खतम हो जाता तो आज बाप दाद ने चकर लगाया और देखा जैसे स्वमान का कजाना है ऐसे एक एक शक्ति एक एक कुन इस्तवाल करो उसको कारिये में लगाओ तो यह जो प्राप्लम होती है माया आ गई माया आ नहीं चाहती लेकिन माया ने बाप को सुख़ए कि मेरे को आवान करते है तब चाहती हूँ ऐसे नहीं चाहती हूँ कोई भी हलका संगलब करते है माना माया को आवान किया शक्तियों को छोड़ता है तो माया को आवान किया चाहते नहीं है लेकिन आ जाती तो बल्वान कौन चाहते नहीं है लेकिन आ जाती तो माया बल्वान हुए याँ तो आज पुराना वरश समापत हो रहा है नए वरश में नया हुमक नया उत्सा क्योंक संगम यूग का काईन है एक एक तुन तेन उत्सा परा हुआ है एक तात उत्सार तो ओवाग हुआ है तो हार देन उत्सार इसलिए पक्का रखना रोज अपना चलते फिरते भी चाट देखना जेक करना जेक करेंगे तो जेच करेंगे न जेक की नहीं करेंगे तो जेच कैसे करेंगे